नमस्कार में आज ना, MNS निउस लाइम में आप सबी दर्शवों का स्वागत है। पता चला है कि भामरागर्ण तहसिल के गुंडरवाई जंगर परिसर में 27 एपरेल को वी पुलिस नक्सल मुड़ेट में उसकी पत्नी रामको उर्फ कमला नरोट मारी गई थी। इस कारण भासकर हिचामी ने इस नक्सली विश्पोर्ट को अंजाम दे कर पत्नी की मोत का बद रामको एटापली थासिल के कोस्मी की निवासी थी। दस वर्फ पूर्वल ही एक ही दल में कारियरत होने पर दोनों ने विवाह किया था। पासकर को हिंस घटनाव को सफलता पूर्व अंजाम देने के लिए पैचाना जाता है। यही कारण है कि वरिश्ट नक्सल केंडर खुष होकर उसे कुछ ही वर्षों में उतर गर्चुले डिविजनल कमेटी के सच्चिव की जिमिदारी सोफी थी। गठा दखल में कारियरत उसकी पतनी रामको को डिविजनल कमेटी सदेश से बनाय गया था। रामको पर सरकार ने 16 लाग का इनाम भी रखा गया था। पत पर कारेरत है। उस पर उतर गर्चुले डिविजनल कमेटी के सची उपत की भी जिमिदारी है। गठ दो मैनों से पुरकेडा तसिर के पूराडा येरकर राश्ट्रियम भारमार्ग का निर्मान शुरू है। यहां करीब 50-60 वाहन लगाए गये थे। मंगलवार को भासकर क के नेतरुत में करीब 500-200 नक्सलियों ने रात में दादापूर स्थीत कमपनी के गिट्टी, प्लान पर चालक और मजदूरों को कबजे में लेकर 36 वाहनों को आग लगा दी। इसके बाद वे जंगल में चले गये। बड़ी हिंस अगटना के बाद पुराडा पुलिस कुर लगाया गया। उध्वार की सुबह पुलिया की नस्दी कुछ नक्सली घात लगा कर बैट गये अन्य कुछ नक्सली कुर्खेडा में पुलिस की गतिवितियों पर नजर रखे हुए थे। उपविभागिया पुलिस अधिकारी खटनास्तर पर अकेली ही जाने से वे नक्स लगियों के निशाने पर आते ही विस्पोर्ट किया गया जिसमें 15 जवान शहीद हुए तो चर्चा का विशय बने भासकर ने इस घटना को अंजाम दिया ऐसा बताया जा रहा है तो मैंनेस न्यूज लाइफ की खबर देखने के लिए आज ही प्लेश्टोर से मैंनेस हिंद